यहाँ देखिए क्वेश्चन है छः एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस छः का गुणनखंड ज्ञात करें, ठीक है मेरे भाई। देखिए क्वेश्चन बिल्कुल आसान है। सबसे पहले देखिए बराबर यहाँ पर जीरो नहीं है तो हम क्या करेंगे, एक्स का मान नहीं निकालेंगे, केवल गुणनखंड ज्ञात करेंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं गुणनखंड ज्ञात करने के लिए कि यह है पहला पद, ये दूसरा पद, ये तीसरा पद, ठीक है। तो पहला पद में जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है मेरे भाई, छः है। तो पहला पद के गुणांक से गुणांक से तीसरे पद में मल्टीप्लाई कर दें तो तीसरा पद क्या है, छः है, यानी पहला पद का एक्स स्क्वायर का गुणांक और तीसरा पद से गुणा करेंगे सबसे पहले, ठीक है मेरे भाई, गुणनखंड आपको ज्ञात करने के लिए। तो छः में छः से गुणा हो तो कितना आएगा, छत्तीस, तो ये हुआ आपका छत्तीस, ठीक है। अब इस छत्तीस का ऐसा फैक्टर यानी ऐसा गुणनखंड करना है कि यहाँ पर जोड़ने पर पाँच आना चाहिए और गुणा करने पर छत्तीस आना चाहिए, ठीक है। देखिए कैसे करेंगे, छत्तीस है, तो छत्तीस का देखिए संभव गुणनखंड कितना होगा, देखिए यहाँ से यहाँ होगा बारह मल्टीप्लाई तीन, बारह मल्टीप्लाई तीन कीजिएगा तो कितना आएगा, छत्तीस आएगा आएगा। फिर यहाँ पर फिर अब, अब आगे कब क्या आएगा, अठारह में गुणा करेंगे दो से तो कितना आएगा मेरे भाई, छत्तीस आएगा। फिर नौ में गुणा करेंगे चार से तो कितना आएगा, छत्तीस आएगा। लेकिन यहाँ पर रूल देखिए, लेकिन अब यहाँ पर संभव जितना था उतना कर दिए, छत्तीस में एक से गुणा करेंगे तभी छत्तीस आएगा। अब अब क्या कहता है नियम कि छत्तीस का ऐसा गुणनखंड करना है कि गुणा करने पर छत्तीस आना चाहिए और यहाँ पर जोड़ने या घटाने पर, जोड़ने या घटाने पर प्लस पाँच आना चाहिए, ठीक है मेरे भाई। तो क्या करेंगे देखिए अब यहाँ से छत्तीस में एक जोड़ेगा तो कितना आएगा, सैंतीस आएगा, और छत्तीस में से एक घटाएगा तो कितना आएगा, पैंतीस आएगा, लेकिन पाँच नहीं ना आ रहा है तो ये नहीं होगा, ठीक है। फिर छः में से छः घटाएं जोड़ेंगे तो बारह आएगा और छः में से छः घटा देंगे तो जीरो आएगा, तो ये भी नहीं होगा। हमको क्या लाना है, पाँच लाना है। अब बारह में से मेरे भाई क्या तीन घटाएंगे तो कितना आएगा, नौ, और बारह में तीन जोड़े तो कितना आएगा, पंद्रह, ये भी पाँच नहीं आया तो ये भी नहीं लेंगे। फिर अठारह में दो, अठारह में दो क्या करेंगे, जोड़ देंगे तो बीस होगा, और अठारह में से दो घटाएंगे तो सोलह होगा, लेकिन हमको कितना चाहिए, पाँच, नहीं आ रहा है। अब यहाँ आप देखिए नौ में चार जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तेरह आ जाएगा, लेकिन हमको कितना चाहिए, पाँच चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से नौ में से चार घटाएंगे तो कितना आएगा, पाँच आएगा, तो ये वाला फैक्टर ले लेंगे, और नौ में चार से गुणा करने पर छत्तीस भी आ जा रहा है, नियम सेट हो गया। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, छः एक्स स्क्वायर लिखेंगे और प्लस नौ चार है तो यहाँ लिख देते हैं नौ माइनस चार, ठीक है मेरे भाई, और ब्रैकेट बंद करके यहाँ पर एक्स लगा देते हैं। इस पाँच के बदले क्या कर दिए, नाइन माइनस चार कर दिए, ठीक है, और यहाँ पर एक्स है तो एक्स, माइनस छः तो माइनस छः। अब यहाँ पर होगा छः एक्स स्क्वायर प्लस एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एक्स से मल्टीप्लाई होगा दोनों अंक में, तो यहाँ पर होगा नौ एक्स माइनस चार एक्स माइनस छः। अब क्या करेंगे, दो दो को एक ब्रैकेट में घेर लेंगे, तो यहाँ से घेर लीजिए, छः एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स, जब माइनस बाहर आता है तो अंदर जो माइनस हो क्या होता है, प्लस हो जाता है, यहाँ लिखिए चार एक्स प्लस छः।
ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर कॉमन करेंगे। तो यहाँ से देखिए तीन कॉमन होगा, क्यों? क्योंकि छः में छः को लिख सकते हैं, देखिए छः को लिख सकते हैं कितना, दो मल्टीप्लाई तीन, और नौ को लिख सकते हैं तीन मल्टीप्लाई तीन। तो कॉमन क्या करते हैं, जो दोनों में होता है वही कॉमन करते हैं। तो यहाँ से देखिए कॉमन जब करेंगे तो क्या होगा मेरे भाई, ये तीन तो बाहर निकल गया तो क्या बचेगा अंदर, दो बचेगा, और यहाँ भी एक्स है और यहाँ भी एक्स है, तो तीन एक्स कॉमन करते हैं। देखिए तो एक्स स्क्वायर था तो यहाँ पर क्या एक एक एक्स बचेगा, फिर प्लस नौ के बदले देखिए ये तो तीन बाहर आ गया तो क्या बचा अंदर में, तीन बचा। यहाँ पर लिखेंगे तीन और एक्स तो बाहर निकल गया तो केवल तीन बचेगा, फिर माइनस। अब देखिए इस चार को कैसे लिख सकते हैं, दो मल्टीप्लाई दो, और छः को लिख सकते हैं दो मल्टीप्लाई तीन, यानी इन दोनों में क्या कॉमन है, दो कॉमन है। तो ये लिखेंगे दो कॉमन, तो यहाँ पर बचेगा कितना, दो एक्स प्लस तीन। अब देखिए इन दोनों में मेरे भाई दोनों क्या है, सेम है, तो सेम को एक मतलब एक बार लिख देते हैं और जो बाहर है उसको एक ब्रैकेट में, ठीक है। ये दोनों हुआ आपका आंसर, गुणनखंड निकल गया। धन्यवाद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए।